आप एक साधारन ग्रहस्त हैं, साधारन ग्रहस्त से मतलब जो बागवट की परिभाशा में असाधारन कौन है, जो साधू है, संत है, सन्यासी है, महात्मा है, ब्रह्मचारी है, ये सब असाधारन श्रेणी के लोग हैं। आप जो हैं साधारन श्रेणी में आते हैं, तो साधारन श्रेणी के लोगों को जीवन भर बिना रोग के जीवन बिताना, बिना डॉक्टर की मदद के अपने जिन्दगी को चलाना, बिना विशेशक की मदद के अपने जीवन को चलाना, उसके लिए उन्होंने जो कुछ कहा, वो मैंने पिछले साथ दिन में अलग-अलग समय पर आपको बताया, आज फिर उसको कह रहा हूँ, रिपीटिशन कर रहा हूँ, ताकि याद रहे। तो सबसे पहला मुख्य नियम है, आप जैसे लोगों के लिए, वो वही है, खाना खाने के बाद कभी भी पानी ना पियें, ये सबसे जरूरी, सबसे आवश्यक ने हैं, खाना खाने के बाद कभी भी पानी तुरंत ना पियें, डेड़ घंटे के बाद पानी पियें, explanation में पहले दे चुका हूँ अगर आप चाहें तो फिर समझा देता हूँ खाना खाते ही पेट में अगनी प्रदीप्त होती है उसको जठर अगनी कहते हैं जठर पेट का वो इस्थाने जहां काने का पाचन होता है हिंदी में उसको आमशे कहते हैं संस्कृत में जठर कहते हैं तो जठर इस्थान पे अगनी प्रदीप्त होती है और ये अगनी डेड़ घंटे तक ही रहती है तो डेड़ घंटे तक पानी ना पियें तो अगनी अपना काम अच्छे से करेगी तो भोजन आपका अच्छे से पचेगा रस में बदलेगा और मैंने आपको क्रिया बताई थी कि पहले खाना जो है ना पेस्ट में बदलता है जैसे आप घुटी हुई खिचुडी खाते हैं ना खिचुडी वैसे खाना बनता है वो डेड़ घंटे में बनता है फिर उसके बाद रस निकलता है और जब रस निकलेगा तब पानी की ज़रूरत है क्योंकि बिना पानी के रस नहीं बनता तो कहते हैं डेड़ घंटे के बाद पेट भर के पानी पिए ये सबसे जरूरी सबसे आवशक पहला नियम दूसरा नियम पानी कभी भी पिए तो घूट घूट भर के पिए ये मैं बहुत आवशक नियम मानता हूं सब के लिए आप जैसे लोगों के आप मैंसे थोड़ा अगर किसी को भी धीरज हो धैरे अपने जीवन में तो आप ये चालू कर दीजे पानी घूट गूट गूट जितना कम से कम एक घूट में पानी पी सके हैं उतना और मूँ में घुमा घुमा के ऐसे ऐसे करकर आप 6 महिने बाद देखना 6 महिने बाद आप के शरीर की पूरी बायो कैमिस्ट्री बदल जाए सबसे पहली चीस जो आप महसूस आप कहेंगे पहले से अच्छा खाना हजम हो रहा है आप कहेंगे पहले से जादा मेरे दर्द कम हो गए जो घुटनों का कमर का कंदे का जगे जगे आप कहेंगे चक्कर आना बंद हो गए आप कहेंगे सुबह सुबह उठकर सिरका दर्द कम हो गया ऐसी पचासियों बातें आ 140 किलो का था, एक सवा साल से घूट घूट पानी पी रहा है, अभी 70 किलो का है, कोई आसन नहीं करता, कोई प्राणाय हम नहीं करता, जिम में नहीं जाता, कोई exercise नहीं करता, क्योंकि उसको फुरसत भी नहीं है, IT कंपनी में काम करता है, लेकिन इतना जरूर करता है, पानी आई बार तो चमतकारिक result है, और कारण उसका क्या है, कारण उसका एक ही है, कि घूट-घूट पानी पीने से ज्यादा लार पेट में जाती है, पेट को हमेशा लार की जरूरत है, क्योंकि यहाँ acid बन रहा है, acid खाने के समय में जो निकले तो खाना पचे, खाने के आगे प कि तरफ ले जाती है, brain hemorrhage करा देती है, paralyzed हो जाते है, आप गंबीर से गंबीर रोग इसी एक नियम के ना होने से होते हैं, आप पानी गटागट गटागट जो पी रहे हैं, यही एक छोटी सी गलती जिन्दगी में आपको सबसे भारी पड़ेगे, ठीक है? तो पहला निय मैंने आपके लिए कि पानी खाने के डेल गंटे बाद पीना, हमेशा पानी घुट घुट बरके गुमा घुमा के पीना है, सुबे का पानी हो या दुपेर का, शाम का जब भी पीएं, घुट घुट बरके पानी कैसे पीएं? तो इन्होंने का ऐसे करके पीएं, यह जाने में मदद करें, भारत में हजारों साल की जो सब्विता है, गिलास नहीं है, यह गिलास जो है ना विदेशी है, गिलास भारत का नहीं है, यह गिलास जो है ना यूरोप से आया, और यूरोप में पुर्तगाल से आया, यह पुर्तगाली जब हमारे देश में घुज ग गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा लोटा और गिलास का अंतराफ लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिये नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी हैं उनका त्याज जिकरें वो है नहीं अच्छे काम के नहीं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है? फरक सीधा सा है पानी के बारे में मैं बता चुका हूँ. पानी को जहां धारन किया जाए वैसे गुण उसमें आते हैं. पानी अपने गुण कुछ नहीं है. जहां दे दो वो ही गुण हो जाते हैं. दही में मिला दो तो छाच में बन गय वो दही का गुण ले लेगा. पानी खतम हो गया. दूद में मिला तो दूद का गुण. तो लोटे में पानी जो रखा तो पात्र का गुण आएगा. लोटे का. अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है ना? गोल है ना? और आप थोड़ा गणित अगर समस्ते हैं और कम होता है. हर गोल चीज का चूंकि सर्फेस एरिया कम है इसलिए सर्फेस टेंशन कम है. इसको हिंदी में प्रश्ट तनाओ कहते हैं. हर गोल चीज का सर्फेस एरिया कम है तो सर्फेस टेंशन कम है और सर्फेस टेंशन कम है तो जो पानी उसमें है उसका भी सर्फेस टेंश तो कम सर्फिस टेंशन का पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उप्योगी है अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी आप पिएंगे तो बहुत तकलिफ करने वाला है सर्फिस टेंशन बढ़ी हुई कोई भी चीज आप खाएंगे तो तकलिफ करने वाली है क्योंकि उ सबसे अच्छा यह सारे सादूसंद कुएं का इपानी पीते आप जानते ना मिले तो बिहार कर जाते जहां कुएंगा वहाँ पिएंगे देखा ना आपने सादूसंद के वह कुएं का पानी उनके लिए सरुश्रेष्ट है क्योंकि कुएं गोल है कुएं की सरकम्फरेंस कम है और सर्फिस एरिया कम है इसलिए सर्फिस टेंशन कम है और सर्फिस टेंशन कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आ रहा है वो जड़ा देखिए आपकी बड़ी आथ है और छोटी आथ है आप जानते हैं कि उसमें मेंब्रेन है कच्रा उसी में जाके फस्ता है तो इसको निकाल निकाल के बाहर लाना प अप्लिकेशन है लेकिन सरल समझा रहा हूं आप एक एक्सपरिमेंट करिए आज घर जाईए और दूद लेके चहरे पर लगाई थोड़ी देर और पांच मिनिट बाद रूई से पोचिए तो रूई काली हो गई है ना कैसे अंदर का कच्रा और गंदगी बाहर आया कैसे ब दूद आपने अप्लाई किया दूद ने इस त्वचा के सर्फिस टेंशन को कम कर दिया क्योंकि जो वस्तू का जो गुण है दूसरे पर लगाओ तो वैसा ही आएगा तो यहां दूद ने सर्फिस टेंशन कम किया तो त्वचा थोड़ी सी खुल गई और त्वचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यही सेम आपने पेट में पानी डाला बड़ी आथ और छोटी आथ का सर्फिस टेंशन इसने कम कर दिया तो बड़ी आथ और छोटी आथ थोड़ी खुल गई और खुली तो सार कच्रा उसमें से बाहर आ गया और हाई सर्फेस टेंशन का पानी पिए ज्यादा सर्फेस टेंशन का तो आते सिकुडेंगी क्योंकि तनाव बढ़ेगा तनाव बढ़ते समय चीज सिकुडती है तनाव कम होते समय चीज खुलती है तनाव बढ़ेगा तो सारा कच्रा आतों में अंदर बंद हो जाएगा, अब यही आपको मूल व्याद, बवासीर, बगंदर सब करेगा इसलिए सर्फिस टेंशन कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी वस्तु आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कोई का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो तालाब भी गोल होते है ना तो गोल तालाब का पानी बहुत अच्छा गोल कोई का पानी बहुत अच्छा तालाप से छोटी एक पोखर होती है पोखर अगर पोखर गोल है तो उसका पानी बहुत अच्छा नदी के पानी की तुलना में हमेशा कुएं का पानी अच्छा क्योंकि नदी में गोल कुछ भी नहीं है वो लंबी है तो वहां का पानी हमेशा हाई सर्फेस टेंचन वाला है और नदी से ज़्यादा खराब समुद्र का और सबसे अच्छा पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके ही नीचे आता है मने बूदें सब गोल है क्योंकि उनका सर्फेस टेंचन हमेशा कम है तो ये विश्रेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैंने यहाँ जो आपको याद दिला दिया वो ये कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में न ज्यादा अच्छा है लोटे में पीएं तो लोटे वापस लाएं घर में लोटे ही निकल गए अब गिलास गुज गए और लोटे निकलेना तो लाखों कारीगरों की जिन्दगी खतम हो गई जो लोटे बनाते थे खतम हो गए के नहीं कसेरे खतम हो गए गाओं गाओं में कसेरा सब्दों समस्ते वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते हैं वो पीतल के लोटे बनाते थे कांसे के लोटे बनाते थे सम मर गए विचारे हमारे गिलास के चक्कर तो बागबटी जी को अगर मानना है तो लोटा लाएं गिलास थोड़े कम करें पानी लोटे का बहुत अच्छा है आगे बढ़ें पानी कभी भी खड़े होके ना पियें ये मैंने पहले बता दिया है फिर रिपीट कर रहा हूं हमेशा बैठ के पियें फिर उसके आगे का एक सूत्र है कि ठंडा पानी कभी न पियें और इस ठंडे पानी का यहां पर भी एक विशलेशन में नया दे दूं आपको कि हर ठंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है हर ठंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है और हर गुंगुने पानी का सर्फ पीएंगे उसका गुण है कि वो हर चीज को ठंडा करें तो पेट को ठंडा करने की वो कोशुश करेगा पेट ठंडा हुआ तो सारे ओर्गन्स ठंडे हो सकते और आप मर सकते हैं तो पानी को पेट गरम करेगा फिर आप यह जान लेजिए और पेट पानी को गरम करेगा तो अ हर्ट को बलड कम होगा, ऑर्गनज को बलड कम होगा तो वो कमजोरी आने ही वाली है और हर्टटेक आ सकता है, брayn hémeryaj हो सकता है, क्योंकि कोई भी ओर्गन को बलड कभी भी कम नहीं पड़ना चाहिए, तबी आप दुरुस्त रहने वाले हैं, इसलिए ठंडा पानी गलती से भी ना पिए तो हमेशा कैसा पानी पिए गुन गुना पिए एक समय के लिए बागवट्ट जी ने कहा है कि जब बहुत तेज गर्मी पढ़ती हो आपके यहां तो पढ़ती है मार्च अप्रेल मई जून तो वो कहते हैं कि मिट्टी के घड़े क पानी पिए मिट्टी के घड़े के पानी को गुन गुना करने की जरूरत उतनी नहीं है क्योंकि मिट्टी से जादा शुद पानी को करने वाली दूसरी कोई वस्तु दुनिया में नहीं तो यह अब थोड़ा आगे चले आगे चलें वो यह कि खाना जब भी खाएं आपके लिए नियम है इस्टेंडिंग पोजीशन मने खड़े होके कभी न खाएं हमेशा बैठके खाएं बैठने की इस्तिती यह सबसे अच्छी है कुरसी पे भी अगर मजबूरी में बैठ रहें तो इसी इस्तिती में बैठके खाना नहीं तो जमीन पे तो बहुत ही अच्छा है फिर उसके बाद एक नियम जो आपको जरूर पालन करना चाहिए बहुत आवश्यक है आपके लिए कि दो विरोधी वस्तुएं साथ में कभी न खाएं आप जेन हैं तो आपको तो सब अच्छे से समस्ता भक्ष और अभक्ष का ज्यान सभी सादू महराज देते हैं सादवी दही बिलकुल अलग काम तो दूद दही साथ में न खाएं दूद और दही की बनाई हुई कोई भी वस्तु साथ में न खाएं खीर खा रहे हैं तो दूद की है तो कड़ी नहीं खा सकते कड़ी खा रहे हैं तो दही की है तो खीर नहीं खा सकते कुछ भी ऐसी वस्तु जिसम दूद और दही उपयोग है वो साथ में नहीं एक इसी तरह से शहद और घी आपके लिए बिलकुल वर्जित हैं आप बिलकुल साथ में ना खाएं शहद अलग खाएं घी अलग खाएं शहद ना खाएं तो भी चलेगा गुड़ खाएं अच्छा ये बड़ी विचित त्रिस् आते हैं तो उसमें जरूर घी मिलाके खाएं तो गुड़ घी चलता है शहद घी नहीं कभी भी इसी तरह का एक नियम है कि जैक फ्रूट माने फनस कटहल दूद के साथ सबसे खतरनाक है और मैंने का खटे फल जितने भी हैं संत्रा है मुसम्मी है वगरा वगरा ये दूद क के साथ जरूर खाएं वो आवला है आवला ये जरूर दूद के साथ खाएं इसके आगे का एक नियम है वो दूदल वाला एक नियम तो बताई दिया दूदल और दही ना खाएं और मजबूरी है कोई खाने की तो दही को गरम करें माने बगार हैं तासीर उसकी गरम करें फि अगर पीनी ही है तुरंद प्यास नहीं रुक रही है तो चाच को बगा रहें मने उसमें अजवाइन हो थोड़ा जीरा हो हींग हो उसका छोंक लगाएं तो उसकी तासीर बदलती है तो आप ले सकते हैं और इसके आगे का एक नियम कि सुबह का खाना साड़े नो दस वज़े तक क्योंकि उस समय जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीव रहे और शाम का खाना पांच-छे वज़े तक ये मैंने आपके हिसाब से कैलकुलेशन किया बागबट जी ने का इसमें जलवायू का मौसम का ध्यान रखना है तो आपके हिसाब से माने आप तो नो साड़े नो दस वज़े तक भरपेट खाना खाएं शाम को पांच-छे वज़े तक भरपेट खाएं बीच में अगर आप कहते हैं जी भूख लगी तो तो कुछ फल खालें नहीं तो अच्छी चीज बागवट जी ने जो कही है सुबह का खाना जो नो दस वज़े ख खाएं क्योंकि गुड़ और चना गुड़ और मुंफली उसमें हैं दुपहर को अगर भूख लग रही है चिक्की आप चाहें तो अच्छी भी खा सकते मने जादा भी खा सकते बस एक ही तकलीफ ध्यान में रखें कि जब चिक्की और गुड़ जादा हो जाएं तो आख से खून ना आये थोड़ी सोट या अधरक सोट इस्तेमाल करते हैं तो सोट नहीं तो अधरक उसके साथ ले फिर आगे बागबट जी कहते हैं कि आपके भोजन का आपके जो वातावरन से बहुत रिश्टा है आप जिस वातावरन में रह रहे हैं उसका ध्यान हमेशा अब माली जी आप मदरास में रह रहे हैं तो मदरास के आसपास का जो वातावरन है यह गरम है गरम वातावरन में गेहूं नहीं हो सकता गेहू को होने के लिए फंड चाहिए तो निशित रूप से चिन्नई के आसपास किसी खेत में गेहू अच्छा होगा नहीं कोशिश करेंगे तो तब अच्छा होगा जब फंड बढ़ जाए क्योंकि गेहू ठंड की फसल है गर्मी की नहीं गर्मी की फसल जो है वो चावल है धान है चावल है बाजरा बहुत गर्मी की फसल है ये राजिस्थान में रहने वाले सब लोग जानते हैं कितनी गर्मी है राजिस्थान में और वहीं बाजरा सबसे अच्छा होता है कच्छ में सौराश्व में कितनी गर्मी है बाजरा सबसे हैं यहां चिन्नई में आप रहते हैं ना जुआर की रोटी खाएं बाजरे की रोटी खाएं गेहूं की कम ना खाएं तो भी चलेगा जो यहां हो रहा है वो जादा खाएं अब आप बोलेंगे गर्मी में भी बाजरे की रोटी खाएं ना खाएं क्योंकि बाजरा वैसे तो ग कच्छ में या सौराष्ट में कुछ मजबूरी है कि हम यहां रह रहे हैं अगर यह मजबूरी खतम हो जाए तो आप सब भागेंगे यहां से मजबूरी कैसी कच्छ में सौराष्ट में इतना ही पैसा आ जाए तो आप सब चले जाएंगे क्योंकि मन जो है न छूटता नहीं है इस्थान से लगा रहता है स्वाद मन के साथ जुड़ा हुआ तो स्वाद के लिए ये अगर बाजरा खाना चाहते हैं तो बिना गुड के ना खाएं यहां पर चिन नहीं गुड और घी के साथ बाजरे की रोटी आप खा सकते हैं गोड़ और घी के साथ जवारी की रोटी आप खा सकते हैं, ज्यादा आप खाएं तो चावल आपके लिए, धान जो यहां होता है, वो सबसे अच्छा है, तो तासीर ध्यान रखें, आबो हवा का ध्यान रखें, वाता वरण का ध्यान रखें, हर बनाते समय भोजन में और खा एक सुत्र छूट गया, जो बहुत आवश्चा, सुबह सुबह उठकर पहले पानी पीएं, कारण में बता चुका हूँ कि उठते ही आपके मूह में जो लार बन रही है, वो बहुत बहुत कीमती है, उसकी कीमत लगा नहीं सकते आप, वो एकदम अमूली चीज है, वो अंद से दो गिलास, 60 से ऊपर के जो बुजूरग है, उनको भी लेल से दो गिलास, और आप जिस उम्र में हैं 18 से 60, तो कम से कम तीन गिलास, पीने का तरीखा वो ही है, सिप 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 करके पीना, और ये सुबह का पानी अकेला पानी है, जो बिना प्यास के भी पीना, जी ये मुख्य नियम मैं मानता हूँ आपको जरूर धारण करने चाहे और मेरी एक दूसरी गुजारिश है आप जितने भी लोग बैठे हैं इन सब नियमों को पालन करें आज से कुछ ने तो शाय शुरू भी किया है दो तीन दिन से जरूर पालन करें हो सकता है कि 6 महीने के बाद 8 महीने के बाद मेरी आपकी फिर मुलाकात हो तब आप मुझे इसकी रिपोर्टिंग करें कि रिपोर्टिंग करें क्यों मैं आप सबको बागवट्ट का चेला बनाना चाहता हूं मैं ये चाहता हूँ मैं विनमरता पूरवा कह रहा हूँ मैं ये चाहता हूँ कि जो ग्यान मैंने छे साल में लिया ये साल भर में आपके पास पूरा पहुँच जाए क्यों आप तो इसको अपने जीवन में पालन करके स्वस्त रही सकते हैं अपने परिवार को भी रख सकते हैं और पडोसियों को भी रख सकते हैं और बागवट ने कहा है कि जो अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करें वो ही मोक्ष का भागी है बने भागीदार हो सकता है तो मैं चाहता हूँ आप सब मेरे स मोक्ष में चलें वहां भी हम यह करेंगे तो आप अच्छे हो जाएंगे देश भी अच्छा हो जाएगा यह कहकर मैं अब प्रशनों की तरफ चल रहा हूं प्रशन मेरे पास भरपूर आ चुके हैं मैं कोशिश यह करूंगा कि जो प्रशन एक बार उत्तर आ गया उसको जो मैं सबसे आसान मानता हूं आखों के नीचे काले धब्बे आ गए हैं तो क्या करें मैं इसका उत्तर पहले दे चुका हूं फिर दो रहा हूं आपको सबसे अच्छा आसान उपाए मैं बता रहा हूं वो यह जिनको भी डार्क सर्कल है सबेरे उठें सबसे पहला जो आप का थूक है मूँ का लार है इसको आखों के नीचे लगा के मालिश करें हलकी हलकी मालिश करें आपके सारे डार्क सरकल खतम हो जाएं और यह जो सुबह का मूँ का लार है इससे आप अपने त्वचा रोग भी ठीक कर सकते खाज है खुजली है दाद है सोराइसिस है इचियोसिस है एकजीमा है हर जगे इसको एपलाई करें और हलकी हलकी मालिश करें कोई कहेगा कि बहुत ज़्यादा शरीर में है तो इतना तो थूक बनता ही नहीं है और पूरे शरीर पे लगाना पड़े तो तो ऐसी इस्तिती में आप मुझे व्यक्तिगत रूप से शाम को चार बजे मिलें मैं आपको एक ऐसी दवा बता दूँगा या लिखा दूँगा जो थूक भी बढ़ा देगी और आपकी शरीर की खाज, खुजली, दाग, धब्बे सब मिटा देगे वो व्यक्तिगत है नीद बराबर नहीं आती नीद बराबर नहीं आती है तो इसका माने एक ही आप जान लीजे कि आपके शरीर में अगर वात बढ़ा हुआ है वायू बढ़ी हुई है तो अच्छी नीद कभी नहीं आएगी तो इसके लिए बहुत सरल उपाए मैंने बताया था रात को गाय का घी हलका गरम करके दोनों नाक में डालें और हलके से खीचें जादा तेज ने बस इतना इतना करेंगे अंदर चला जाएगा बहुत खीचने की जरूरत नहीं क्योंकि आगे चला जाएगा जहां नहीं जाना चाहिए वहां भी चला जा सकता है तो हलका खीच कर छोड़ दें और सो जाएं बूल जाए नीद बहुत अच्छी आएगी खराटे बिल्कुल बंद हो जाएंगे स्नोरिंग बिल्कुल खतम हो जाएगी नीद के समय जो खराब खराब सपने आ रहे हैं वो सपने कभी आएंगे नहीं अच्छे ही सपने आएंगे जब भी आएंगे रात में नीद कभी खुलेगी नही छे घंटे के पहले आप उठेंगे नहीं कम से कम, रात की नीद खुलने का एक वो तकलीफ आगया ना, पेशाब आती है, नीद खुल जाती है, घी डालके सोएंगे तो रात को नीद कभी नहीं खुलेगे, छे साड़े छे साथ घंटे के बादी खुल, और बच्चों को तो ज प्रेशर, रक्त का उचा दबाओ, अस्थमा, पेट की कबजी, और इसमें भी फिर आ गया है, तो चा का कालापन वो में उत्तर दे चुका, अब मैं आ जाता हूँ, ब्लड प्रेशर हाई है, वैसे तो ब्लड प्रेशर हाई और लो होना ये कालपनिक चीज है, कभी बाद मे चर्चा करूँगा, लेकिन अगर आपके मन में बैठ गई है, तो इतना ही जान लीजे, कि आपको जब लग रहा है और डॉक्टर कोई कह रहा है कि आपका बीपी हाई है, तो समझ लीजे, इसको बागवटी जी दूसरे सूतर में कहते हैं, कि रक्त की अमलता बढ़ी होई ह अब रक्त में अमलता है, तो अमलता को खतम करने के लिए चारी ये चीज़ खाएं, चार चीज़ खाएं, चार, अब चार वाली चीज़ें क्या है, सबसे अच्छी चार की चीज़ें मैं थी, सबजी के रूप में भी और दाने के रूप में, मैं थी, दूसरी चार वाली च तीसरी चार वाली चीज है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है सेव ये चारिये है केला ये चारिये है अमरूद ये चारिये है कोई भी ऐसे फल याद रहेगा आपको जिसमें रस नहीं है ये सब चारिये है सबजियों में पालक चारिये है बेंगन चारिये है आलू के बारे में कहते हैं ना अमली है ना चारिये वो बीच का है तो जो सबजियां आपको चारिये हैं और जो मसाले मने आउशदियां चारिये इनका उपयोग करें तो अमलता अपने आप कम होगी तो blood pressure कम होगा, तो triglyceride कम होगा, मोटापा भी कम होगा, सब कुछ कम होगा आपका. तो हमेशा याद रखें. तो मेथी दाने का उपयोग मैंने बता दिया है, पानी में डालके रात को छोड़ दें, सुबह उठकर दाना चबा के खाएं, पीछे से पानी पियें. गाजर का उपयोग बता दिया, कद्दू कस में घिसें, गाजर ले लें, और वो कद्दू कस की गाजर को खा लें. और चारिये चीज, मेथी की सबजी रोज खाएं, पालक की सबजी रोज खाएं, हरे पत्ते की कोई भी सबजी छारिय होती है हरे पत्ते की कोई भी सबजी छारिय होगी और फल जिसमें रस नहीं है वो सब छारिय होंगे बस याद इतना ही रखे तो आप अगर उपियोग करेंगे तो high blood pressure तो जाएगा ही उसके साथ blood cholesterol कम रहेगा ट्राइगलिसराइड कम रहेगा, मोटापा कम होगा, पेट आपका कम होगा और उसके अंत में हर्ट अटेक आएगा नहीं, ब्लॉकेज भी है, तो निकल जाए और एक छारी चीज में भूल गया बताना, लौकी, दूधी, सबजियों में सबसे ज़्यादा छारी कोई चीज है, तो दूधी, मने लौकी ज़्यादा खाएं, दूधी ज़्यादा खाएं, और उसका रस भी पिएं, कच्ची दूधी का तो और अच्छा है, जितने भी हाई भी पी के मरीज हैं, उनके, अस्थमा, अस्थमा भी जो एक बीमारी है ना, वो वायू के प्रकोप की बीमारी है, तो अस्थमा ज्यादा है, तो इसके लिए जो मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, फिर बोल रहा हूँ, दाल चीनी, ये चारी है, दाल चीनी का उप्योग कर है और मुझे याद आगई तो मैंने आप से का जो भी फल में रस नहीं है वो चारी है और जो भी फल में रस है वो अम्ली है लेकिन ये नारियल अद्बुत फल है जो चारी है रस होते हुए भी तो ये चारी है अब ये क्यों है ये बाद का विश है तो आप अगर अस्थमा से शिकार हैं दमा के शिकार हैं तो नियमित रूप से नारियल खाईए हरा नारियल खाईए कच्चा नारियल जिसको कहा जाता है चबा चबा के खाईए कितना खाएं जी एक दिन में पचास ग्रा वह चालीस साल पुराना हो तो भी इसके बार बाकिह अखों के मुह में चाले बहुत रहते हैं ये मुह में चाले बहुत रहते हैं इसका मनें पेट आपका साफ नहीं है बड़ी आथ आपकी कच्रे से भरी होई है तो मुह में चाले रहते हैं तो सुबह सुबह का जो मैंने नियम बता है न पानी उठते ही पिये घूट घूट पिये तो चाले अपने आप खतम जैसे ही बड़ी आथ साफ हो जाएगी चाले कभी नहीं आई और अगर आपको ये करने के बाद भी चाले में आराम नहीं मिल रहा है तो आपको एक सरल आसान दवा बता देता हूँ जो होमियोपैथी की दुकान में मिलती है जो बड़ी आथ को सबसे जल्दी से साफ कर देते हैं उस दवा का नाम है बोरेक्स सुहागा सुहागा आप सब जानते हैं सुहागा आथ को साफ करने वाली सबसे तीवर दवा है तीवर इसी का डाइलूशन करके होमियोपैथी में बनाया बोरेक्स तो ले लें किसी भी होमियोपैथी की दुकान से खरीद लें 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में इसके तीनी खुराक लेंगे तो जीवन भर के लिए छाले की बीमारी आपकी आएगी नहीं क्योंकि ये तुरंत बड़ी आथ को साफ करता है पानी करेगा धीरे धीरे करें बोरेक्स तो एकी दिन में काम करता है लेकिन बागवट्ट जी कहते हैं ये एक ही दिन का चक्कर छोड़ना चाहिए तुरंत हर चीज का रिजल्ट मिल जाए वो कहते हैं जीवन में कोई भी चीज फास्ट है ही नहीं हर चीज स्लो है तो कोशिश करिए पानी से ठीक करें और अगर आप बहुत परिशाने तबी बोरेकस का इसक्माल करें और ये दवा हमेशा जबन के बारे में मैंने आप से कहा था तो उस पर प्राशनाय है चार पांच गोमूतर सही गाय का है या उसको कोई भीमारी है किस तरह की प्रापलम हो सकती है अगर गोमूतर सही नहीं है तो उस हाल में क्या करना चाहिए मैं आपको विनमरता पूर्वा के एक experiment जो हमने किया वो बता देता हूँ गाए को हमने 6 साल जहर खिलाया एक गाए पर ये experiment हमने किया 6 साल जहर खिलाया सबसे खराब जहर खिलाया उसका नाम है संखिया अंग्रेजी में कहते हैं आरसेनिक तो हमने गाए को दिया चारे में मिला कर दिया बहुत मामूली मात्रा में क्योंकि हम जानते हैं ज़्यादा देंगे तो गाए मर जाएगी हमें ये देखना था कि ये थोड़ा थोड़ा जहर देते हैं उस पर असर क्या आता है तो छे साल जिस गाए पर हमने ये प्रयोग किया वो गाए अभी भी जीवित है अभी भी जीवित है और स्वस्त है तंदुरुस्त है हमने हर बार उसको संखिया दिया और हर दिन उसके मूत्र में टेस्ट किया आया कि नहीं आया क्योंकि ऐसे कहते हैं ना खाओ तो सब कुछ आने ही वाला है मूत्र में और ब्लड में तो छे साल लगातार उसको संखिया खिलाने के बाद भी उसके मूत्र में एक दशमलब जीरो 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 में चले जाएं उतना भी संखिया कभी नहीं आया अदबुत है ये अब मुझे पुरानी बात इसमें जोड़नी है बहुत लोग कहते हैं गाय के गले में शंकर भगवान का निवास है वो शायए शंकर जी ने पी लिया शंकर जी तो मशूर है ना खराब से खराब जहर पीने के लिए तो शायद गले में शंकर जी हैं गाए के तो वहीं रुका और सच में हमने ये देखा इसमें मैं एक्जजरेशन नहीं कर रहा हूं आप चाहें तो वो गाए कभी भी आके देख सके हमने उसके गले के आसपास महसूस किया छे साल में एक ब्लू कलर का रिंग बन गया है ब्लू कलर का और वहां से ब्लड निकाला उसको टेस्ट किया तो उसमें पूरा संखिया है मने आरसेनिक है गले के नीचे वो गया ही नहीं गले में ही रुक गया शंकर भगवान ने शायद रोक लिया तो आप बे खटके गाय का मूत्र पी लीजे आपके दिल में ऐसा लग रहा है वो कच्रा खा रही है आप चिंता मत करिए ये कच्रा जाएगा नहीं उसके मूत्र तक भगवान ने उसके शरीर में ऐसी व्यवस्था करके रखी हुई है लेकिन अच्छा ये होगा आपके दिल और मन की तसली के लिए कि गाय अच्छा चारा खाती हो साफ सुत्रे वातावरण में रहती हो और नियमित घूमने के लिए जाती हो उसका मूत्र जरूर पियें वो सबसे ज़्यादा लाबकारी तो है लेकिन कुछ मजबूरी आ गई मजबूरी से मतलब में समझाना चाहता हूँ आप एक ऐसी जगे रहते हैं जहां गाय कच्रा ही खाती है और आपको ऐसी कोई गाय मिली नहीं रही है जो शुद्द चारा खाती हो और बराबर घूमने जाती हो और आप किसी बीमारी से तड़प रहें परिशान है और वो बीमारी में आपको गोमूत्र चाहिए ही तो बिना संकोच के ले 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 उसका हानी तो नहीं करेगा कुछ फाइदा ही कर जाए गोमूत्र के बारे में अब तक की जो रिसर्चेज हैं वो ये हैं कि इसके साइड इफेक्ट है नहीं शरीर पता क्या करता है आपने मूत्र जादा भी पी लिया तो ये शरीर बीस मिनट के बाद उसको पेशाप के साथ अपने आप ही निकाल लेता है रहने ही नहीं देता उसको तो थोड़ा जादा पी लिया या खराब पी लिया उनिकल ली जाएगा जो काम का है उतना ही रह जाएगा अब गाय का ऐसा भगवान ने बनाया है इसलिए बागवट जी कहते हैं कि ये विशेश तरह का एक जानवर या प्राणी है जो भगवान ने बहुत सोच समझ के बनाया तो गाय के बारे में इतना अच्छा अर्थराइटिस के लिए किसी ने पूछा है अर्थराइटिस के अब जितने भी प्रशनाएंगे उनका एक ही साथ ही उत्तर है कि अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़ कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्थती में है उससे भी जादा खराब हो जाए इस हिंदुस्तान के भूतपूर प्रधानवंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेई ने दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर से आपरेशन कराया था नहीं कराया इस पेशल चार्टेड प्लेन भेजकर अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत्र और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया कि सिर्फ वील्चेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिए फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ऑपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थ्राइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉंबिनेशन भागभट्टे जी के है उनका उपयोग करिये उसके लिए सबसे अच्छा वह बोलते हैं चूना खाै चूना चारी यह है अ म्लता को कम करता honissant ज्यादा अम्लता बढ़े तो अर्थ्राइटिस होता है तो चूना खाहिए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में, चाच में, पानी में, जूस में और एक दिन में अर्थुराइटिस के पेशेंट दो ग्राम खा सकते हैं स्वस्था आदमी तो एक ही ग्राम खाए चुना खाए, मैथी दाना लीजिए, छारिये है और सबसे चारिये चीज जो है, वो है हार सिंगार का पेड़, हार सिंगार देखा है परिजात, हार सिंगार, छोटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डिंडी होती है, सफेद फूल और केसरिया डिंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रातरानी भी कुछ लोग कहते हैं हार सिंगार कहते हैं ये पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे जादा चारीय माने जाते हैं जो भी आउशदियां तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं चार-पांच पत्ते पीसिए पीस कर पानी में डालिए खूब उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर थंडा कर लीजे फिर वोई पानी चाय की तरह से चुस्कियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे मैंने ये देखा है गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशेंट को हफते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है तो ये कहीं भी मिल जाए नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुरवांचरी में है तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे सब अपने घर में लगा लें गंबले में हो जाता है आसान और कुछ खाली स्पेस है तो जरूर क्यों ये हर घर में रहे पेड कारण क्या है कि आज अर्थराइटिस ही सबसे ज़्यादा तकलीफ दे रहा है लोग सुगंदी तो आएगी नीद अच्छी देगा जहां आपका बेड रूम है उसके पीछे जरूर लगा लिजे और उसका पत्ता आपको अर्थराइटिस से मुक्ती देगा और दोनों तरह की अर्थराइटिस रूमेटिड और ऑस्टियो दोनों ही खतम होती है इस हार सिंगार के पत्ते से आईस्क्रीम कब खा सकते हैं कभी भी नहीं कभी भी नहीं और अगर आईस्क्रीम खाई रहे हैं आप कहते हैं जी मन नहीं मानता स्वाद है और मूँ को लग गया है तो इसका एक उपाय बता देता हूँ आईस्क्रीम खाईए और पीछे से गरम पानी में घी मिला के पी लीजी तो जो कुछ भी तकलीफ वो करने वाली है उससे आप बच जाएंगे ना खाएं तो सबसे अच्छा दालचीनी सोट का काढ़ा ये लोग जरूर पियें जिनको अस्थमा है जिनको अर्थराइटिस है माने वायू के रोग है वो दालचीनी का काढ़ा जरूर पियें गुड मिला के मुंगफली और तिल जरूर खाएं भगवान की दी हुई तिल दुनिया की सबसे अद्बुत वस्तो है मैं तो आपको कहता हूँ जिन्दगी भर मोटापे से बचना है हर्ट अटेक से बचना है आपको अर्थराइटिस से बचना है तो रोज खाने के बाद तिल खाएं चबा चबा के काला तिल मिले तो बहुत अच्छा नहीं तो सफेद ही खाएं और आप जहां रहते हैं यहां के लिए तो बहुत ही अच्छा मद्रास जैसे एरिया के लिए एसिडिटी कम करने के लिए क्या करें अमली ये चीज ना खाएं चारी ये चीज ज़्यादा खाएं एसिडिटी कम होगी और पानी घूट घूट पिएं एक डिड़ घंटे के बाद पिएं सुबह उठते ही पानी पिएं एसिडिटी सबसे पहले खतम होगी और आखरी दवा जो सबसे प्रभावी है जिनको भी एसिडिटी की बहुत तकलीफ है खाने के बाद ये जो अजवाईन है ना अजवाईन इसको भूने तवे पे और थोड़ा काला नमक मिला के ले ले मिश्री का सेवन बहुत अच्छा है चीनी से बहुत अच्छा लेकिन गुड़ से थोड़ा कम अच्छा मिश्री चीनी की तुलना में तो बहुत अच्छी है और गुड़ से कुछ कम अच्छी है पर्मानिंट कहीं नहीं मिलता लोग जो है न मुझे कहते हैं कि राजीव दिक्षित रेल आश्रमी है माने हर दिन जादा से जादा मैं रेल में मिलता हूं तो पर्मानिंट मिलने के लिए एक केंद्र है आपको उसका पता किताब में है वो आप ले लीजे फोन नम्बर वहाँ आप कोई भी चिठी भेजेंगे मैं जहां भी रहता हूं मेरे पास आ जाती है और इमेल करेंगे तो मैं हर जगे खोल-खोल के मेरा मेल बॉक्स चेक करता रहता हूं तो वह पता जो वर्धा सेवा ग्राम का है भारत पीठम दस जोतवानी ले आउट सेवा ग्राम रोड सेव पाग्राम जिला वर्धा महराश यह मेरा पर्मनेंट केंडर है वहां पत्र भेज सकते हैं फोन भी कर से वहां फोन कभी भी करें तो पता चल जाएगा मैं कहा हूं और मेरा मुबाइल नंबर आप सबको मैं चाहूं तो लिखा देता हूं 94229 94229 03599 94229 03599 यह मेरा मुबाइल नंबर है और इमेल एड्रेस है आरे जे आई वी डी आई एकसाइटी एबी ए और निरेंजन भाई प्रदीब भाई यह कभी भी आप इनको संपर करेंगे तो यह कहीं भी खोच के बताएंगे कि मैं कहा हूं अभी मेरे पास एक प्रश्ण है वो इस समय के विशय से तो नहीं जुडा लेकिन मैं जोड के जरूर उत्तर दे देता हूं आजकल हमारे घरों में पैपसी कोक से भी ज़्यादा नूडल्स खाया जा रहा है पैपसी कोक कम हुआ है पिछले दो तीन साल में अच्छा हुआ नूडल्स खाया जा रहा है छे साथ दिन मैंदे को सड़ा के रखा जाए तब नूडल्स तैयार होता है और इस नूडल्स में टेस्ट लाने के लिए सूर के मास का रस मिलाया जाता है बिना उसके नूडल्स बन ही नहीं सकता जो मैगी है ना मैगी या कोई भी नूडल्स सुवर के मास का रस सडा हुआ मैदा छे-छे दिन पुराना उससे तैयार हुआ है अब आप तह कर लो खाना है या नहीं खाना है एक प्रशन है जिसका उत्तर दे नहीं सकता किसी ने का आज की सिक्षा बहुत बेकार है बैकल्पिक सिक्षा की बात बताई तो समय ज़्यादा है आप मुझे इमेल करिए मैं लंबा जवाब दूँगा गाय का गी कान नाक में डालने के लिए मैंने बोला था तो वो उत्तर दे चुका हूँ और फिर रिपीट इसलिए कर रहा हूं कि गल्तीा और गी को हलका गरम करना जादा नहीं विए गाय का गी नाक में के लिए हमेशा हलका गरम करना जादा नहीं और एकी बूंद एक नाक में हाँ एक बहुत अच्छा सवाल है दैनिक जीवन में कौन सा नमक खाएं सबसे अच्छा सेंदा नमक खाएं और इसको याद ऐसे रखे हैं पत्थर वाला नमक खाएं ये समुद्र के पानी का नमक कम से कम खाएं पत्थर वाला नमक एक तो सेंदा नमक है दूसरा नमक है जो का क्लीफ है ना ब्लड प्रेशर की अर्थुराइटिस की यह नमक बदलने से बहुत आराम दे देगी आप तो सेदा ही नमक किसी ने कहा है कि गोमूत्र अर्क लेने में पहले दिन खराब लगा तीन दिन खराब लगेगा और गोमूत्र प्योर है तो आधा कप लीजे किसी को प्रशन है कि दिन बर नीद आती रहती है क्या करें वैसे तो नीद आये तो अच्छा है लेकिन दिन बर नीद आये तो अच्छा नहीं है तो क्या करें इसका मतलब यह है कि आपके शरीर में एक चार बहुत कम है और यह वह ही चार है जो आपको सबसे ज़्यादा मिलता चूने से जिनको दिन भर नीद आती हैं वो चूना खाएं मठे में मिला के चाच में मिला नारियल का तेल बालों में जरूर लगाएं किसी ने पूछा है लगाएं जरूर लगाएं नारियल का तेल आप खा भी सकते हैं क्योंकि आप चिन्नाई में रहते हैं अगर आप पटना में रहेंगे तो नहीं खा सकते नारियल करते हैं चिन नहीं में रहते हैं तो जरूर खास है, मालिश करना चाहें जरूर करें, डाइबिटीज के लिए क्या करें, डाइबिटीज का जो सबसे अच्छा उपाय मैंने बताया था, मैती दाना और त्रिफला चून, त्रिफला चून माने हर डे बहेडा आवला, एक, दो, तीन अन यमित करेंगे, ब्लड शुगर नॉर्मल आने की पूरी संभावना है, और नहीं आये तीन-चार महिने में ब्लड शुगर नॉर्मल, तो एक, मुझे इमेल जरूर करें, या फोन करें, शुगर खाना, नहीं खाना, चीनी बिलकुल बंद कर दीजे, क्योंकि यही अकेली ची धनिया पत्ता, इसकी चट्नी, धनिया पत्ते की चट्नी बनाईए, पानी में मिलाके पी जाए, पानी गुन-गुना रहे, कितनी चट्नी, एक चम्मच चट्नी, उसमें कुछ डालिये मत, नमक, मिर्ची, कुछ मसाला नहीं, खाली धनिया पत्ते की चट्नी, और जब तक ध द्धनिया मिल रहा है तो ये हरे-पत्ते की चटनी, द्धनिया मिलना बंद हो जाय तो सूखा द्धनिया, ये द्धनिया जो है न थाईराइड की सबसे ऐच्छी दवा मानिय जाते हैं, पत्री, पत्री जिसको भी है वो चूना कभी न खायें, ये याद रख कहीं भी शरीर में पत्री है तो चूना कभी न खाए तो फिर क्या खाए एक दवा है पत्थर तोड़ दवा क्या बोलते हैं आप उसको पाखान बेद शुबाकान जी के यहां वो दवा है पाखान बेद कहीं भी मिल जाएगा तो आप इसका काढ़ा बना के पिए यह जो पाखान बेद है ना इसका काढ़ा पानी में डालके उबालके और यह दवा आसानी से होमियोपैथी में उपलब्द है और इसी दवा का होमियोपैथिक नाम है बर्बेरिस बर्बेरिस वल्गेरिस पाखान बेद का बोटनीकल नाम है बर्बेरिस वल्गेरिस ये किसी भी होमियोपैथी की दुकान में मिलेगा वो पूछेगा कैसे दू तो कहना मदर टि इसा बोलिए तो यह हलके गुलावी रंकी होगी डार्क कलर की भी हो सकती है इसकी दस-दस बूदें चौथाई कब पानी में डालकर दिन में तीन-चार बार पिलाएं एक महीने सवा महीने में सारी पत्री तूटकर निकल जाए और नहीं तो पाखन बेद जो दवा मिले आयु पीजिए पत्री वाले नहीं दातों का दर्द दातों के दर्द की सबसे अच्छी दवा है लॉंग लॉंग इस्तेमाल करिए लॉंग का तेल इस्तेमाल करिए और दातों में दर्द हो ही नहीं तो थोड़ा-थोड़ा चूना खाते रहे और दातों में दर्द हो ही नहीं तो दातुन करते रहिए, दंतमंजन करते रहिए, पेस्ट बंद कर देज़, हाँ, अभी एक जरूरी प्रशन आया, शराब और गुठका छोड़ने के लिए क्या करें, जरूर आप इसको ध्यान से नोट कर लीज़, ये बहुत लोगों के काम, शराब, गुठका, तंबाकू, इनके बचने के लिए बहुत अच्छा है, संकल्प शक्ती से बचें तो अच्छा है, बागवटी जी कहते हैं, किसी भी व्यसन से बाहर आना हो, तो संकल्प शक्ती के साथ आई, तो अच्छा है, नहीं है संकल्प शक्ती, तो दवा का उप्योग करें, तो क्या दवाएं है आपके पास सबसे अच्छी दवा है शुद्द गाए का मूतर, अरक नहीं, शुद्द गाए का मूतर, दूसरी दवा आपके घर में है, अधरक या सोट, जिनको शराप से छुडाना है, बाहर निकालना है, उनको अधरक और सोट जादा खिलवाइए, रस पिलवाइए अधरक का सोट का काड़ा बनाके दीजिए गुड मिलाके दे सकते हैं सोट का काड़ा बनाके और गोमूत्र पीने को बोलिए नियमित रूप से अगर आधा कब भी गोमूत्र पिया तो सवा महिने में शराब छूट जाते हैं शराब जो पीते हैं बीड़ी सिगरेट जो पीते हैं उन अरुएद में कहा है ना कि विश को विश मारता है तो सलफर बढ़ता है तो सलफर कम करने के लिए बाहर से सलफर चाहिए और बाहर का सबसे अच्छा सलफर गो मूत्र में है सर्दी जुकाम सर्दी जुकाम जादा है बार बार है सबसे अच्छी दवा है आप अगर बच्चों के लिए ले रहे हैं तो कफ दूर करना है उनका कफ नाशक सबसे अच्छी दवा मैंने पहले दिन बताई थी शहद है दूसरी शहद नहीं लेते तो गुड़ है तो बच्चों को गुड़ दीजिए जादा एक, उनको चूना भी दे सकते हैं चूना कफ का भी नाश करता है वातका तो करता है, कफ का भी करता है तो चूना दे सकते हैं गाय का घी नाक में डाल सकते हैं हल्दी जबरजस्त कफ नाशट है तो दूद में हल्दी मिला कर दीजे और दूद हल्दी थोड़ा घी मिलाएं तो और भी अच्छा कॉंबिनेशन है तो जिनको सरदी जो काम बार बार होते हैं उसके लिए पित तो बढ़ा है तो क्या करें देशी गाय का घी खाईए देशी ताय का घी गरम गरम पानी में डाल कर पिएं तो सब पित्त को शांत करेगा और दूसरी चीज मैंने पहले बता दी है अजवाइन और काला नमक ये भी पित्त बढ़े तो शांत करेगा उसको एक मेरे पास डिफिकल्ट केस है ये मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलें कोई एक मह पाई लगातार बढ़ रही है यह मुझे शाम को मिलें चार बज़ें अ akanाल उड़ गए तो क्या करें बाल कम हो गए तो क्या करें बाल जड़ रहें तो क्या करें तीनों में एक उपाई हैं दही को तांवे के बतन में रखें पाँच-छे स्छे दिन खूप खट्टा हो जा तो इसको बालों में मालिश करें, एक घंटे के बाद बालों को शीका काई से धोएं, हफते में एक दिन जरूर करें, त्रिफला, शहद और गुड के साथ, सबसे अच्छा है गुड के साथ, सुबह खाएं, और दूसरा चाहें तो शहद के साथ भी खाएं, त्रिफला को ओश शदिये के रूप में लेना है, और शदिये ऐसी जो धातू वर्दक है, तो सुबह ही खाएं, और त्रिफला को रेचक के रूप में लेना है, मने पेट साफ करें, तो रात को ही खाएं, सोने के पर, बहुत ज़्यादा छीके आती हैं, नाक से पानी गिरता है, थोड़े दि केवडा डाला हुआ जल सिर्फ गर्मियों में, मार्च, अप्रेल, माई, जून, बारिश जैसे ही शुरू हो, केवडा वाला जल बंद कर दीजे, केवडा और एक होता है, खस, ये दोनों मिलाया हुआ जल गर्मियों में, अर्जुन की छाल लेने का समय सबेरे का, काढ़ा बनाकर दूद में, नहीं तो पानी में, शक्कर नहीं मिलाएं उसमें, गुड मिलाएं, अर्जुन की छाल, टॉंसिलाइटिस की रेमेडी, टॉंसिल्स की सबसे अच्छी रेमेडी हल्वी, हल्वी का दूद बच्चों को रात को पिलाएं, टॉंसिल नहीं होगा, पिपर्म सबसे अच्छी चार यह चीज दम साफ कर देता आगो लेकिन प्यूर गोमोत्र औरक की दाल डालों का राजा है लेकिन दही के साथ नहीं हुआ कर दालओ का राजा है बिलकल सही हर दही के साथ नहीं दही के साथ यह है सुबह दूद पी सकते हैं मैंने मना किया है सुबह जूस पीना है दुपहर को छाच और रात को दूद लेकिन पीना ही है अगर तो आवले के साथ पीए ना पीएं तो अच्छा सुबह का दूद ही पीना है तो आवले के साथ मोटापा कम करने के लिए उपाय बता दीजे आप लिख लीजे इसको नहीं तो याद कर ले जिनको भी मोटापा कम करना उनको चारी ये चीज़े जादा खानी है तो मैंने आपसे कहा गाजर खाईए गाजर नहीं खा सकते दूधी खाईए अब खाएं कैसे गाजर को कद्दू कस्में गिसिए और उसके लच्छे बनेंगे फिर थोड़ी एक और चारी चीज आपको आजकल उपलब्द है सेब सेब पूरा चारी होता है तो सेब को कद्दू कस्में गिसिए दोनों बरावर मात्रा में मिलाके सुबह पेट बरके खा लीजए तीन महीने लगातार खाई फिर अगले तीन महीने इसको बैलेंस करने के लिए आवला खा लीजए आवला दो तीन आवला रोज मुरब्बे के रूप में या कहते फिर तीन महीने आवला हुआ फिर वापस इस गाजर और इस पे आ जाईए तो साल बर अगर आप करेंगे तो बहुत आराम से एक तिहाई वजन तो आपका घटी जाएगा हो सकता है किसी का आधा भी हो जाए human urine के बारे में आपने पूछा मैंने पहले ही बता अगर आप शाकाहरी हैं तो अपने मूत्र का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन गो मूत्र उससे हमेशा बहतर है बच्चे पेशाप करते हैं बिस्तर में इसके लिए क्या करना खजूर खिलाए खजूर छोटे छोटे टुकडे काटकर बच्चों को खजूर दूद में डालकर छोटे छोटे टुकडे दूद में डालकर उबालिए खूब उबल जाए फिर वो दूद पिलाई है खजूर खिलाई तो रात का बिस्तर का पेशाप उनका बंद हो जाए वो एक प्रशन है, वो कबजियत से जुड़ा हुआ है, वो ये कहते हैं कि जल्दी से संडास उतरती नहीं है, क्या करें, रात को त्रिफला चून खाके सो जाएं, नहीं तो दूद में घी मिलाकर पी लीजे, ये सबसे अच्छा है, दूद में घी मिलाकर रात को सोने से पहले पीएं, तो सबेरे संडास बहुत आसानी से उतरती है, और सबसे कम समय में पेट साफ होता है, नहीं तो त्रिफला भी ले सकते हैं, तीन महीने, देखिए एक नियम हमेशा याद रखिए, जो मैं बार बार कर, लगातार कोई भी दवा आयुर्वेद की तीन महीने से जादा मत खाईए, और अगर जरूरत पड़ रही है, तो थोड़े दिन ब्रेक दे दीजे, पंद्रे दिन का, दस दिन का, ब्रेक के बाद फिर अगले तीन महीने ले सकते हैं, फिर ब्रेक दे दीजे, फिर ये नियम बहुत जरूरी है, नहीं तो तकलीफ बहुत दूसरी भी हो सकत पिट की हड़ी में दर्द है चूना चूना खाये बच्चों को खांसी की अलर्जी अगर है तो नियमित रूप से मैंने कहा न ऐसी चीजें दीजे कफ नाशक हैं सोट है पान का पत्ता है शहद है गुड है ये सभी कफ नाशक है कितनी उम्र के बच्चों को त्रिफला दिया जा सकता है अगर चोटे बच्चे हैं तो त्रिफला ना दे कर आवला दीजिए और त्रिफला देने का समय अगर शुरू कर रहे हैं बच्चों को तो थोड़ा तीन चार साल हो जाने दीजिए उनका तीन चार साल के पहले दे सकते हैं तो आवला दीजे और वैसे तो मेरा कहना है 14 साल की बच्चों को आवला ही अच्छा है त्रिफला उनको ना ही दें त्रिफला एक उम्र के बाद ही सबसे अच्छा होता है बहुत अधिक उम्र में घुटनों का दर्द कमर का दर्द तरीका मैंने वही बताए चूना सबसे अच्छा है अर्थृराइटिस के लिए घुटनों के दर्द एड़ी का दर्द और कोहनी का दर्द तो ऐसे ही मिट जाएगा जब पानी गूट-गूट पीने लगेगा जल्दी भूल जाए इसमरण शक्ती कम हो गाय का घी नाक में डालना सोते समय नीद जल्दी ना आये तो क्या करना गाय का घी नाक में डालके सोना हाँ एक बहुत इंट्रेस्टिंग प्रशना आया वो पहले दिन का जो मेरा व्याख्यान था कि फ्रीज का क्या करें तो मैंने तो बोला था कि यह बंद करते हैं अगर आपका दिल नहीं मानता बंद करने के लिए क्योंकि मैंने का ना हिंदुस्तानियों में एक बुरी आधत है कचरे को एकठा करने के घर में डिब्बर डिब्बह इतने एकठे रहते, फालतू पड़े रहते है, फेकते नहीं हमें हमेशा यह सोचते हैं कभी काम आईंगे, कभी काम आईंगे तो ये चक्कर घुज गया अब पता नहीं ये अंग्रेजों के समय से आया या पुराना तो फ्रिज भी वैसी ही कोई चीज है तो एक मेहन ने या किसी ने सवाल ये लिखके भेजा है कि फ्रिज मैसे हमने सबजी निकाल के 48 मिनिट रख दी तो अब उपियोग कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं उसको शायद ये बात अच्छे से समझ में आई वो 48 मिनिट का जो किस्ता मैंने बताया ना तो वो चाहती नहीं है कि फ्रिज घर के बाहर जाए किसी तरह इसका उपियोग होता रहे तो ये मजबूरी का खेल है लेकिन कर लीजे कि आप कुछ भी जो रखा है फ्रिज में अगर उसको पकाना चाते हैं खाना चाते हैं तो निकाल के 48 मिनिट रख दीजे फिर उसका उपियोग कर लीजे सबजी के रूप में नहीं तो एक चीज मत करिए कभी भी कोई भी चीज एक बार गरम करके आपने फ्रिज में रख दी तो दुबारा गरम मत करें वो दूद हो या सबजी हो या दाल हो करिये ही मत क्या गरना निकाल के रख दीजे 48-50 मिनिट रख की रहे वो अपने आप थोड़ी गरम हो जाएगी प्रकरती की गरमिस फिर वो ही खा लीजे गरम तो दुबारा बिलकुल मत करें फ्रिज के दूद को दुबारा गरम कभी मत करें फ्रिज की दाल को दुबारा गरम कभी मत करें फ्रिज की सबजियों को दुबारा गरम मत करें चटनी भी फ्रीज में से निकाल के रखके खाईए दही भी फ्रीज में दही रख देते हैं 48 मिनट रखा रहने दीजिए फिर आप उसका उप्योग करिए तुरंत निकाल के और चार्ज बना के वो बिल्कुल मत करें मेवा खाना चाहिए के नहीं सुका मेवा जरूर खाइए ड्राइफ फुरूर्ट्स आप जरूर खाइए लेकिन जो ड्राइफ फुरूर्ट्स आपके लिए अन्कूल हैं आप जहां रहते हैं वहाँ के हसाब से Megahan करा हूं सबसे अच्छा बादाम आपके अनकूल है आपके अनकूल काजू नहीं है बादाम बहुत अनकूल है मदरास में रहने वालों को काजू अनकूल है जमू कश्मीर में रहने वालों तो बादाम भरपूर खा सकते हैं और जो दूसरी चीज अनकूल है मुनक्का किश्मिश किश्मिश और मुनक्य में थोड़ा अंतर है बड़ी किश्मिश को मुनक्का तो मुनक्का और किश्मिश यह आपके बहुत अनकूल है बादाम आपके बहुत अनकूल है मखाना मखाना 50-50 है ज्यादा अनकूल तो बिहार उत्तर प्रदेश वालों को है और थोड़ा चले तो जारखंड वालों को आपके लिए 50-50 ना बहुत प्रतिकूल है ना बहुत अनकूल है बीच का है और बाकी जो अखरोट वगेरा है ये आपके अनकूल नहीं अखरोट खाना चाहिए हमेशा ठंड में रहने वाले लोगों को आपके लिए अखरोट बिलकूल नहीं और ड्राइफ रूट्स क्या खाते हैं आप चिरोंजी क्या कहते हैं उसको जो चिरोंजी है वो आपके लिए अनकूल है चिन्नई के आसपास के लोगों के लिए अनकूल है वो आप खा सकते हैं और ड्राइफ रूट शाहिद इसके आगे हैं हाँ केसर केसर अगर आप खाएं वैसे तो आशदी है ड्राइफ रूट नहीं लेकिन ये तीन महिने के आगे नहीं खा सकते नवंबर दिसंबर जन्वरी और दूद में मिला के मिश्री पिस्ता पिस्ता फिफ्टी फिफ्टी है अनजीर बहुत अनकूल है सिर्फ एक ही किसम के लोगों के लिए इसको मैं आपको कहता हूँ जरा ध्यान से सुन जिनको शरीर में शक्ती की कमी लगती है शक्ती की कमी लगती है ताकत कम है शक्ती कम है उनके लिए अंजीर बहुत फाइदे की है लेकिन जिनको पहले से ही ताकत है वो ना खाएं से चेंदारू क्या होता है एप्रिकॉट आपके लिए ठीक है आप खा सकते हैं एक सुझाव है प्रश्ण नहीं है और वो सुझाव मुझे सुविकार है वो यह कहते हैं कि आप चले गए उसके बाद क्या तो उसके बाद ये व्यवस्था या अभियान या ये बातें या ये ग्यान सतत निरंतर चलता रहे इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एज्जेस्मेंट हो जाए तो बहुत अच्छा मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो हाँ और बाबुजी बोलेंगे वैसे मेरा ऐसा कहना जो मैंने सीखा वो आप सीख लो उतना ही सीख लो जितना मेरे पास है फिर आप उससे आगे भी सीख सकते हैं और ये दूसरों को सिखाते जाएं तो नियमित रूप से कोई ऐसी व्यवस्था अगर आप सम मिलके करें मु माना जाता है जिसमें आपको कुछ सोचना ही नहीं पड़ेगा साधा बरतन का मने यो पीतल के उसमें रखा हुआ या कहांसे के उसमें रखा हुआ नहीं तो स्टील में रखा हुआ गर्मी के दिनों में घड़े का मिट्टी के घड़े तावे का पानी पी सकते हैं हाँ क्योंकि कुछालक है ना लकडी और तावा बहुत ज़्यादा सुचालक है एक होता कंडेक्टर और एक बैड कंडेक्टर तावा सबसे बड़ा कंडेक्टर है और लकडी सबसे बड़ा बैड कंडेक्टर है तो ये अगर आपने तावा पिया मने तो अर्थ के साथ जो कॉ के हो तभी तावे के बरतन का पानी पीना अच्छा है कि केन वाटर है बहुत लोग आज कर पी रहे हैं ऐसा प्रशना है तो यह क्या अच्छा है बिल्कुल अच्छा नहीं है तो आप बोलें पिर क्या करें आपके घर जो पानी आ केन वाटर इसको खूब अच्छे से उबाल लें उबाल कर इसको रख लें फिर उसी को पिए यह केन वाटर से हजार गुना अच्छा है केन वाटर पता है यह पानी को शुद करने के लिए ब्लीचिंग करते हैं उसकी उस ब्लीचिंग में क्लोरीन इस्तेमाल होता है और वो फ एक सवाल आ गया है जो अब तक किसी ने नहीं पूछा शायद आपको पूछने के लिए मन में तो होगा लेकिन आपने क्यों नहीं पूछा महिलाओं से संबंदित यह सवाल है मैंसीज पीरियड का दो सवाल आये हैं एक तो यह है कि वाइट डिसचार्ज बहुत होता है तो क्या कर तो इसके लिए आप ऐसा करिए एक आयूरवेद की दवा इस्तिमाल करिए उसका नाम है शतावरी शतावरी कहीं भी मिलती है आयरुवेद की दुकान शतावरी चून के रूप में ले लीजे इस शतावरी चून को दूद में मिला लीजे और रात को जरूर पीजे दूद हलका गरम रहे और शतावरी डाल के दूद उबाल भी सकते हैं फटता नहीं आभ जिनको भी वाय दिस्चार्ज की समस्या है शता वरी और दूसरी कि जब भी मेंसीस पीरियड आता है दर्द होता है तकलीफ होती है इचिंग बहूत हुती है तरह तरह की खुजलिया होती है शरीर में गुस्सा बहुत आता है चुल चड़ापन बगरा बगरा तो आपका जब भी मैंसीस पीरियड होता है तो आपके शरीर में वायू बहुत बढ़ी हुई है पित भी थोड़ा बढ़ा हुआ रहता है इसका बहुत आसान उपाय मैं बता देता हूँ बागवट जी का है मेरा नहीं वो यह कहते हैं कि मैंस गी मिला के पिए गरम गरम पानी में खूब गरम पानी में गाय का गी आपके घर है तो बहुत अच्छा नहीं तो कोई भी घी भैसका भी चलेगा एक चम्मच मिलाएं आदा गिलास खूब गरम पानी खूलता हुआ गी मिला दें थोड़ा पीने लाइक हो जा उतनी देर दिन में दो या तीन बार पिचए तो अगर आपने यह शुरू किया तो सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा सब कुछ मैं नोरेजिया है तो ठीक होगा Metresia तो ठीक होगा सब सब ठीक हो जाएगा में जादा नहीं कहना चाहता आप सब समझदार है हर आपकी दुरुस्त और तंदुरुस्त रहे डिस्चार्ज वाइट है तो शतावरी लेना है और पानी में घी मिलाके किसी भी दूसरी प्राबलम के लिए मैंसी इस पीरियेड में ही पिये इसको ध्यान से सुने मेवा से वेट बढ़ता है काजू को छोड़कर किसी भी मेवा से वेट नहीं बढ़ता काजू ही है जो वजन बढ़ता है बाकी कोई भी सुखा मेवा वजन नहीं बढ़ता मुँ से बद्बू आती है तो समझ लो पेट साफ नहीं है तो रात को त्रिफला खाके सो नहीं तो दूद और घी मिला के पियो सुबह उठते ही पानी पीलो मुँ की बद्बू बंद हाथ पर सुन हो जाते मतलब चूना खाते रही है हाँ अब ये एक सवाल ऐसा है कि चूने से जीब फट जाती है तो आप चूना अगर सीधे जीब पे खाएंगे तो फटेगी पानी में डाल कर खाएंगे कभी जीब नहीं फटेगी दही में डाल कर खाएंगे नहीं फटेग जीप पर चाटेंगे चूना तो जरूर जीप पटेंगे अब किसी ने एक सवाल पूछा हनी के केमिकल कंपोनेंट्स बताइए वो किताब में पूरा है आप पढ़ लीजे टीवी पेशेंट है ट्यूबरकलोसिस तो आप जरूर उनको गोमूत्र पिलाएए अगर खाली गोमूत्र शुद्ध गोमूत्र अर्क नहीं खाली गोमूत्र आपने पिला दिया तो तीन से चार महिने में टीवी जड़ से ठीक होती है दही में या तो छाच में या तो पानी में नहीं तो पान में चूना ये पान में जो खातें वो ही और पांच मिनट रुकिये मैंने मेरा कंक्लूड किया है लेकिन ये आज के लिए है जिंदगी के लिए ये कंक्लूजन नहीं है ये तो रास्ता अभी खुला है